तो और भाई लोग क्या हाल है यार, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं medicine के बारे में, दवाइयों के बारे में, कौन सी दवाई किस काम आती है या दवाई का क्या काम होता है, सिर्फ आप उसका नाम देख के कैसे पता करें। कौन सी दवाई किस काम आती है ये सिर्फ आप उसका नाम देखते ही जान जाएंगे अगर इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखेंगे। और इस वीडियो को कोशिश करें कि पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। उससे पहले अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और कोई भी क्वेरी रहती है किसी भी medicine से रिलेटेड तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि हम कैसे पता करते हैं किसी भी दवाई का नाम देख के उसका use कैसे पता चलता है। तो देखिए, हर दवाई में दो नाम होते हैं, एक ब्रांड नेम होता है जो कंपनी उसे बनाती है या फिर सेल करती है। आप हर दवाई पे आपने देखा होगा प्रोडक्ट या manufactured by this company and marketed by this company. तो ये दो अलग, कभी-कभी सेम कंपनी ही उसे मैन्युफैक्चर भी करती है, मार्केटिंग भी करती है, कभी-कभी एक अलग कंपनी उसे बनाती भी है और दूसरी अलग कंपनी उसकी मार्केटिंग करती है। तो वो आपकी ये जानने की चीज़ें नहीं है, बट आप ये ध्यान रखिए कि एक दवाई में उसका एक ब्रांड नेम होता है जो कंपनी उसे बनाती है और फिर उसमें जो सॉल्ट मिले होते हैं उसके नाम से भी वो जानी जाती है। तो जो salt name होता है उस, उस, उसमें एक सफिक्स होता है, अगर उस सफिक्स को आप याद कर लें तो आपको बहुत ही आसानी होगी उस दवाई का नाम जानने में, काम जानने में। तो जैसे कि आज की इस वीडियो में हम पहले जो सफिक्स लेने वाले हैं वो है ए फिल। ए फिल किसी भी दवाई के लास्ट में जो सफिक्स आता है तो उसको देखते ही आपको जान जाना है इसकी मेडिसिनल कैटेगरी जो है वो फॉस्फोडाइस्टेरेस इनहिबिटर है। फॉस्फोडाइस्टेरेस इनहिबिटर जो दवाई होती है या फिर जो सब मेडिसिनल कैटेगरी होती है ये आपके Erectile Dysfunction को ठीक करती है। ये कॉमन प्रॉब्लम है मेल्स के अंदर, तो ये दवाइयाँ भी मेल्स के लिए होती हैं। और अगर आप किसी भी पर्सन को Erectile Dysfunction है, ये टेम्परेरी प्रॉब्लम है, तो वो इन दवाइयों को, जैसे कि आप नाम देख सकते हैं एवानाफिल, सिल्डेनाफिल, टैडलाफिल, वर्डेनाफिल, सबके लास्ट में ए फिल ए फिल है। तो इसको आप दुकान पे फॉस्फोडाइस्टेरेस इनहिबिटर बोल के भी ले सकते हो, या फिर ऐसा नाम बोलिए sildenafil, sildenafil tablet, tadalafil tablet, vardenafil tablet बोल के भी ले सकते हो, या फिर इसके जो जैसे कि इसके ब्रांड नेम्स भी होते हैं मैनफोर्स, वायग्रा, ये भी बोल के ले सकते हो। बट उसके साथ साथ अगर आप जानो कि ये प्रीमेच्योर इजैकुलेशन को ठीक करता है तो नहीं, ये प्रीमेच्योर इजैकुलेशन को बिल्कुल नहीं ठीक करता है, ये सिर्फ ठीक करता है Erectile Dysfunction को, और वो भी अगर टेम्प्रेरी प्रॉब्लम है तब इस दवाई को आप खुद से ले सकते हैं। वरना अगर आपको Erectile Dysfunction की बहुत ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम है तो आप किसी अच्छे सेक्सोलॉजिस्ट से मिलें और उसको दिखाएँ और उससे अपना ट्रीटमेंट करवाएँ। और इस दवाई के साथ साथ कभी भी नाइट्रेट का कॉम्बिनेशन ना ले, वरना आपको हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, जो कि बहुत सारे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। और इस दवाई से रिलेटेड बहुत ज़्यादा मिथ्स फैले हुए हैं कि ये दवाई सिर्फ ये प्रीमेच्योर इजैकुलेशन को ठीक करती है, बहुत ज़्यादा असरकार करती है, ये आपकी सिर्फ पेनिस में इरेक्शन ला देती है और फ्रीक्वेंट इरेक्शन जल्दी जल्दी आने लगते हैं, बस यही काम करती है। तो इस अगर आपको Erectile Dysfunction की प्रॉब्लम है तो ये सारी medicine आपके लिए कारगर साबित होंगी। तो होपफुली ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। अगर अच्छी लगी हो तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कोई भी प्रॉब्लम रहती है तो।